Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो लाइक this video. Guys, एक collective reading है, ओके। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। देखते हैं आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं आपको लेकर। ओके, क्या निकल कर आ रहा है यहाँ पर इस वक्त में? यहाँ पर माँ काली और भगवान शिव की एनर्जी आई है आपके पार्टनर की रीडिंग में, तो ये मजाक तो डेफिनेटली नहीं है। क्या चल रहा है आपके पार्टनर की लाइफ में, क्या सोच रहे हैं वो इस वक्त में? ना उनकी लाइफ के अंदर एक आ, साइकिल का एंड हो रहा है, जिसकी वजह से उनकी लाइफ में, मतलब कहते हैं ना कि जब आपकी लाइफ के अंदर एक बदलाव आने वाला होता है, उसके जस्ट पहले टावर मोमेंट आता है, जहाँ पर आपकी ज़िंदगी का सब कुछ तहस नहस हो जाता है और आपकी सारी प्लानिंग्स सब धरी की धरी रह जाती हैं और सब कुछ बिगड़ जाता है। उस वक्त आपको नंबर दिखाई देता है angel number four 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 forty four, master number forty four, या फिर आपको triple bar four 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 की सिंक्रोनिसिटी बहुत होती है। ये नंबर बात करता है कि आप प्रोटेक्टेड हैं आपके स्पिरिट गाइड्स के द्वारा और जो भी हो रहा है आपकी बेहतरीन के लिए हो रहा है। अभी इस वक्त में आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, इनविजिबल फोर्सेस आपके आसपास हैं। ये फोर फोर आपको शो करता है। तो आपके पार्टनर के आसपास महादेव, भगवान शिव और माँ काली की एनर्जी है। वो आपके पार्टनर को संभालने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं और उनको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि प्रेजेंट मोमेंट में रहिए।
जो भी हो रहा है वो डिवाइनली गाइडेड है, जो भी हो रहा है ईश्वर की मर्जी से हो रहा है और ऐसा होना लिखा हुआ था। एक्चुअली जब आपको फोर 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 दिखता है और सडन टावर मूवमेंट उस वक्त आ रहा होता है आपकी लाइफ के अंदर, या फिर आप dark night of the soul से निकल रहे होते हैं, तो परमात्मा आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि जो भी कुछ जो कुछ भी हो रहा है अभी आपकी लाइफ के अंदर वो यूं ही नहीं हो रहा है, वो पहले से डेस्टाइंड है, यानी कि वो सब कुछ होना पहले से लिखा हुआ था। ओके, और आपको इस प्रोसेस पे ट्रस्ट करना होगा क्योंकि ये प्रोसेस पहले से ही आ रहा है। लेकिन बहुत मुश्किल होता है उस वक्त आपको प्रेजेंट मोमेंट में रहना या फिर ये सोच पाना कि जो भी हो रहा है ईश्वर की मर्जी से हो रहा है, because आप उस वक्त उस स्टेज में नहीं होते हो या उस स्थिति में नहीं होते हो। आपको तो ये दिखाई दे रहा होता है कि मेरी लाइफ ख़त्म हो गई, हेल हो गई, अब कुछ नहीं हो सकता, सब कुछ खराब हो चुका है। और जहाँ पर आप ये सोच लेते हो कि सब कुछ खराब हो चुका है, वहीं से एक नई चीज़ की शुरुआत होती है, है ना। तो वो एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई। इस वक्त में आपके पार्टनर को माँ काली का और भगवान शिव का टोटल टोटल या फिर हम कहें कि पूरा पूरा सपोर्ट है। इसके अलावा माँ काली जो है आपके पार्टनर के अंदर से जितने भी फियर इश्यूज हैं उनको हटा रही हैं। अगेन मैं आपको अक्सर करके रीडिंग में बताती हूँ कि अपनी दूसरे वाले चैनल की रीडिंग में जिसने नहीं देखा है वो उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। मैं हमेशा आपको एक चीज़ बताती हूँ कि माँ काली को सबसे पहले तब इंसान याद करता है जब वो बहुत ज़्यादा डर जाता है, और कुंडलिनी जब आपकी राइज करती है तो माँ काली सबसे पहले आकर आपके सारे डर ख़त्म करती हैं, आपको डर से बाहर निकालती हैं। तो यहाँ पर इनर चाइल्ड फियर का मैसेज है, ये जो मैसेज देने की कोशिश कर रहा है कि आपके पर्सन के अंदर जितने बचपन से लेकर अभी तक इश्यूज हैं, फियर्स हैं, या लोगों से ये डरते हैं, या अपनी फैमिली से डरते हैं, या और भी तमाम बातें होती हैं उनसे डरते हैं, या बचपन में कुछ इस पर्सन के साथ घटना हुई थी या ट्रॉमा हुए थे उनसे ये पर्सन डरते हैं, सारे डर माँ आदि पराशक्ति इस पर्सन के अंदर से निकाल रही हैं। देखिए ईश्वर के बच्चे आप भी हैं और आपका पार्टनर भी, ऐसा नहीं है कि वो बच्चा नहीं है और आप ही बच्चे हैं ओनली। जब आपको ज़रूरत होती है तो वो आपकी तरफ आते हैं, तो जब आपके पार्टनर को ज़रूरत होती है तो उनकी तरफ भी जाएंगे, ठीक है। क्योंकि जो चीज़ें आपके साथ हुई वो इसीलिए हुई क्योंकि वो चीज़ें डेस्टाइन थी, तो जो आपके पार्टनर के साथ हो रही हैं वो चीज़ें भी इसीलिए हो रही क्योंकि उनके साथ भी डेस्टाइन थी, ठीक है। लेकिन अगर आपको कोई आकर ये बात समझाएगा कि आपके साथ जो हो रहा है वो डेस्टाइंड था, तो आपको उस टाइम पीरियड में ये बात समझना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आपका जो माइंड है उस वक्त उस चीज़ को समझने के लिए रेडी नहीं होता। उसे तो ये दिखाई देता है कि सब कुछ ख़राब हो गया, सब कुछ बिगड़ गया, सब कुछ तहस नहस हो गया, अब कुछ भी सही नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन आप ये चीज़ भूल जाते हो कि जैसे आपकी ज़िंदगी में बिगड़ सकता है वैसे ही बन भी सकता है, और ये काम ईश्वर का होता है। आपके पार्टनर को भी इसी तरीके की चीज़ें समझाने की कोशिश की जा रही है कि जो कुछ भी होता है वो ईश्वर की मर्ज़ी से होता है और ईश्वर की मर्ज़ी के बिना पत्ता नहीं हिलता है। इसीलिए जो भी हो रहा है उसे सहज भाव से स्वीकार करें, यानी कि उसको एज it is accept कर लें।
इसके अलावा take care of your inner peace, तो आपके पर्सन का uh, मुझे लगता है अंदरूनी शांति जिसे बोलते हैं, इंटरनल पीस बोलें, इनर पीस बोलें, जो भी है वो इस वक्त में भंग हो चुकी है। यानी कि इस पर्सन के अंदर जितनी भी शांति थी वो इस पर्सन के अंदर से जा चुकी है। अशांत हो गया है आपके पार्टनर का मन बहुत ज़्यादा, और कहीं ना कहीं इनको ऐसा लग रहा है कि अब सब कुछ ख़त्म हो चुका है, ज़िंदगी एकदम खाली हो गई है। जैसे खाली कप देखा है ना आपने, बिना चाय का कप या खाली कप, बिल्कुल इस पर्सन को भी ऐसा ही लग रहा है कि इस पर्सन की ज़िंदगी एकदम खाली हो चुकी है। यूनिवर्स कह रहे हैं, महादेव और माँ काली आप इस आपके पार्टनर को समझा रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, आपके मन की सिर्फ और सिर्फ एक कल्पना मात्र है और कुछ भी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है और ना ही आगे ऐसा कुछ होगा। आपकी ज़िंदगी में आज अगर कोई चीज़ आपके पास नहीं है तो वो चीज़ आपकी नहीं है, बस सिंपल। उस चीज़ को आप अपना मान कर बैठे थे, बस इतनी आपकी प्रॉब्लम थी, उस चीज़ को आप छोड़ दें और किसी नई चीज़ का आने का आप वेट कर लें, ठीक है। इतना यूनिवर्स इस पर्सन को समझाने की कोशिश कर रहा है। बहुत मुश्किल हो रहा है आपके पार्टनर के लिए और होलनेस की एनर्जी है। इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि अब इन्हें कभी कोई पार्टनर नहीं मिलेगा या प्यार नहीं मिलेगा या ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें नहीं मिलेंगी। यूनिवर्स कह रहे हैं कि आप अपने आप में होल हैं, कंप्लीट हैं, आपके अंदर फेमिनिन एनर्जी भी है, मैस्कुलिन एनर्जी भी है, आप इसको अपने अंदर बैलेंस करें। अब यहाँ पर ना बहुत सारे लोगों को इनर वर्क के लिए यूनिवर्स जब गाइड करता है तो व्यूअर्स को भी बोला जाता है कि आप अपने आप में होल हैं, कंप्लीट हैं, अपने मैस्कुलिन फेमिनिन एनर्जी को बैलेंस करें। तो लोगों को ना इस चीज़ से बहुत ज़्यादा you know problem होती है या तकलीफ़ होती है, ठीक है। उन्हें लगता है कि उन्हें कोई पार्टनर नहीं मिलेगा, जबकि इनर वर्क का मतलब ये नहीं है कि आपको अकेले रहना है या आपको पार्टनर नहीं मिलेगा या आपको कुछ मिलेगा नहीं। इसका मतलब ये है कि एक बार आप अपने अंदर संपूर्णता को प्राप्त कर लें ताकि बाहर से जो भी व्यक्ति आए आपके जीवन के अंदर वो आपको संपूर्ण महसूस करा सके, ठीक है। क्योंकि जब हमारे अंदर लैक होता है तभी हमें बाहर से लैक महसूस होता है। तो इसका मतलब ये होता है इनर वर्क का मतलब कि आपको बेस्ट मिल सके। इनर वर्क का मतलब ये नहीं होता है कि अब आपको कुछ मिलेगा ही नहीं। और शुरुआत में जब आपकी लाइफ के अंदर टावर मोमेंट आता है तो आपको ऐसा ही लगता है कि अब तो मुझे कुछ मिलेगा ही नहीं, पर ऐसा नहीं है, आपको मिलना ही है आगे जाकर, ठीक है। बस अभी जो नहीं मिला है ना, या फिर अभी जो चीज़ आपसे दूर गई है उसमें आपको जो भी सीखना है या यूनिवर्स आपको जो भी काम दे रहे हैं उसको बिना रुके बिना डरे करिए। ओके, यहाँ पर एनर्जी आ रही है ट्विन फ्लेम्स टेलीपैथी के। सो आप में से कुछ लोग Twinflame जर्नी में हो सकते हैं, तो यूनिवर्स कह रहे हैं आपके पार्टनर से कि आप सुन तो सकते हैं अपने सामने वाले पार्टनर को, अगर आप उसको सुन सकते हैं, आप उसको समझ सकते हैं, आप उसको महसूस कर सकते हैं, डेफिनेटली उसके साथ आपका जो कनेक्शन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। क्योंकि यहाँ पर आप पर आपको समझ में आ रहा होगा कि एक टेलीपैथी है जो कि बहुत शानदार टेलीपैथी है। तो अगर आप उसको सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, आप उसकी बातों को गहराई से समझ पा रहे हैं, it means कि उसका कनेक्शन आपके साथ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो आपके पर्सन को ये समझाने की कोशिश की जा रही है कि वो इंसान जिसके बारे में आप सोच रहे हो, जो आपके दिमाग में चल रहा है, जिसे आप सुन पा रहे हो, समझ पा रहे हो, वो डेफिनेटली कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसके साथ आपका कोई कनेक्शन नहीं है। उसके साथ आपका कनेक्शन है, तभी आप उसे दूर से बैठकर सुन पा रहे हो। इसके अलावा यहाँ पर आपके पर्सन अगर आप पर डाउट करते हैं, जज करते हैं, किसी भी तरीके से शंका करते हैं, उनकी ज़िंदगी के अंदर जो कुछ भी हो रहा है उसको लेकर अगर आपको ब्लेम करते हैं, तो परमात्मा जैसे आपको रोकते हैं ना कि अपने पार्टनर को ब्लेम मत करो, उसको कर्स मत करो, उसको आ, मतलब गलत एनर्जी सेंड मत करो, माफ़ कर दो, उसी तरीके से आपके पार्टनर से भी कहा जा रहा है कि माफ़ कर दो, गलत एनर्जी सेंड मत करो, ब्लेम मत करो। क्योंकि आप भी जब आपकी ज़िंदगी में इतना सब कुछ घटित होता है तो आप बहुत गंदा कर्स करते हो। और ये कर्स की एनर्जी जो मैं बोलती हूँ, मैंने खुद कमेंट सेक्शन में पढ़ी हुई है, बहुत ज़बरदस्त कर्स करते हो आप अपने पार्टनर को। तो जब आप अपने पर्सन को कर्स कर रहे होते हो तो यूनिवर्स आपको गाइड करता है कि माफ़ कर दो, जो भी हुआ वो डेस्टाइंड था। तो आपके पार्टनर से भी ये चीज़ कही जा रही है, क्योंकि उसको पता है कि आपने कर्ज किया था, तो जो भी उसकी ज़िंदगी में हो रहा है वो आपकी आपकी वजह से हो रहा है, तो वो भी कहीं ना कहीं आपको ज़िम्मेदार मानता है और ब्लेमिंग एनर्जी देता है। तो यूनिवर्स इस पर्सन से बोल रहे हैं कि आप ब्लेमिंग एनर्जी सेंड ना करें, ठीक है। <clears throat> आप आप किसी तरीके का कोई कर्ज ना करें, आप किसी भी तरीके की कोई चोट ना दें, ठीक है। जो भी हो रहा है वो डेस्टाइंड है, यूनिवर्स द्वारा हो रहा है, और आपको किसी भी स्तर से जज ना किया जाए। मतलब आपका पार्टनर आपको जज ना करे, आपको ब्लेम ना करे, आपको डाउट ना करे, ऐसा यूनिवर्स इस पर्सन को गाइड भी कर रहे हैं। यहाँ पर है go outside, new doors opening. आपके पर्सन को लग रहा है कि सब कुछ इनकी ज़िंदगी का अब ख़त्म हो चुका है और अब कुछ कभी सही नहीं होगा, पर यूनिवर्स इस पर्सन को कह रहे हैं कि अभी नए दरवाजे खुलना बाकी है, ऐसा ना सोचो, ठीक है। थोड़ा सा हील फील करो, मतलब हीलिंग हो जाए तो माई गो आउटसाइड की एनर्जी है। आपके पार्टनर को कहीं बाहर भेजने की भी तैयारी है यूनिवर्स की। Feel the healing that nature brings, तो कहीं नेचर में भेजने की तैयारी है, जहाँ पर जाएंगे ये पर्सन थोड़ा हील फील करेंगे, कुछ समय इस पर्सन की हीलिंग में लगेगा। जो भी इनकी लाइफ में टावर मोमेंट आया है, टावर मोमेंट के बाद आपको हील होने में थोड़ा समय लगता है, उसके बाद यहाँ पर नए डोर्स भी ओपन होते हुए नजर आ रहे हैं। आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि सब कुछ इनकी ज़िंदगी में हमेशा इन्हीं को बुरा मिला है या फिर इन्हीं की ज़िंदगी में ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर कार्ड आता है फैमिली लिनेज का। अगर आप एक डिवाइन सोल हैं तो आपके पूर्वजों ने, आपके पितरों ने भी कहीं ना कहीं आपको ही चुना है, आपके एंसेस्टर्स ने, कि आप एंसेस्ट्रल कर्स को हील करें। ये भी कारण होता है कि आपकी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा तबाही हो जाती है, आपको तकलीफ़ मिल जाती है, क्योंकि वो एंसेस्ट्रल कर्स आप ही के हिस्से में आया है जिसको आपको हील करना है। ओके, वो उस चीज़ को जिम्मे उस चीज़ की ज़िम्मेदारी उठाने के लिए आप ही सक्षम हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर एंसेस्ट्रल कर्स की एनर्जी भी आ रही है। आपके पार्टनर को ये समझाया जा रहा है कि आपके ऊपर जो भी एंसेस्ट्रल कर्स था उसको हील करना इम्पॉर्टेंट था, आपकी बेहतरी के लिए, आपकी आने वाली ज़िंदगी के लिए, आपके भविष्य के लिए, ठीक है। सो जो कुछ भी हुआ है इसको बहुत ज़्यादा सीरियस वे में ना लें, कोई चीज़ बहुत ज़्यादा सीरियस ना ले, क्योंकि जहाँ पर लव एग्जिस्ट करता है वहाँ पर कुछ भी परिवर्तित नहीं होता है। वो जैसा है उससे बेहतर ही आपको आने वाले समय मिलेगा, यानी कि वो कम कभी नहीं होता, बढ़ ही जाता है। हाँ, अटैचमेंट होगी तो ख़त्म हो जाएगी, रिलीज़ हो जाएगी, इंसान अलग अलग हो जाएंगे, लेकिन लव होगा तो वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये आपके पार्टनर को यूनिवर्स समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हम टैरो से देखते हैं। ओके, यहाँ पर एनर्जी आ रही है आपके पर्सन की। अगेन देखिए यहाँ पर डर की एनर्जी है, ठीक है, जो मैंने आपसे बोला था कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं। अगेन यहाँ पर डर की एनर्जी है, सरेंडर की एनर्जी है। आप सरेंडर तो कर देते हो यूनिवर्स को, लेकिन एक बार में आपके डर ख़त्म नहीं होते हैं। डर को फेस करना बहुत मुश्किल काम होता है। इस वजह से माँ काली की एनर्जी यहाँ पर आपके पर्सन के साथ में आई है। आपके पर्सन के जो हिडन सीक्रेट्स हैं या फिर हिडन ट्रुथ्स हैं, इस चीज़ का इस पर्सन को बहुत ज़्यादा डर लग रहा है कि वो हिडन सीक्रेट्स बाहर ना आ जाएं, ठीक है। जो भी इन्होंने छुपा छुपा कर काम किए हैं, लोगों से झूठ बोलकर काम किए हैं, इस तरीके की जो भी चीज़ें इस पर्सन ने की हैं वो चीज़ बाहर ना आ जाए, इस पर्सन को इस बात का डर है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स, इनको ऐसा भी लग रहा है कि बहुत सारी चीज़ें इस पर्सन की लाइफ में स्लो हो चुकी हैं और इसको ये समझ में नहीं आया कि कोई इंसान इनकी लाइफ के अंदर क्यों आया। मान लीजिए आपके पार्टनर की लाइफ में थर्ड पार्टी आई और अब उनके साथ कर्मा समाप्त हो गया है या फिर उनके साथ चीज़ें समाप्त हो गई, उनके निकलने का समय आ गया है, तो आपके पर्सन को इस बात से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है या एक क्वेश्चन इस पर्सन के दिमाग में लगातार चल रहा है कि इंसान आखिर मेरी ज़िंदगी में आया ही क्यों, जब इसको जाना ही था, यूनिवर्स ने इसको मेरी लाइफ के अंदर इतने क्यों भेजा, थोड़े समय के लिए इस पर्सन को मेरी ज़िंदगी के अंदर क्यों भेजा, जब इसको मेरी ज़िंदगी से जाना ही था, इस थर्ड पार्टी को मेरी लाइफ से बाहर ही जाना था, तो ये कुछ समय के लिए मेरी ज़िंदगी में क्यों आया या क्यों आई, ऐसा ये पर्सन सोचने की कोशिश कर रहे हैं। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि अब इनकी लाइफ के अंदर कुछ भी आ, इनको मिलेगा नहीं, मतलब ये तो जो इंसान है उस हिसाब से इनको ऐसा लगता था कि ये गॉड्स चाइल्ड है या डिवाइन चाइल्ड है, इनको ऐसा फील होता था कि ये ब्लेस्ड हैं, लेकिन अभी इनको ऐसा लग रहा है कि अब तो इनकी ज़िंदगी में कभी कुछ ठीक हो ही नहीं सकता है। ऐसा भी नज़र आता है कि आपके पार्टनर ने लोगों से बातचीत करना भी जैसे बंद कर दिया, डेथ की एनर्जी है, जैसे लोगों से बातचीत करना बंद कर दिया, अपनी सारी बातों को लोगों से शेयर करना जैसे इस पर्सन ने बंद कर दिया है। राइट now ये एनर्जी है, इस पर्सन को आइसोलेशन पसंद आ रहा है। ओके और डियर, आप पर्सनल रीडिंग लेने ले सकते हैं व्हाट्सएप पे, मुझे नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.